हेलो एवरीवन, Khushi ki rasoi में आपका स्वागत है। तो गाइस आज हम बनाने वाले व्रत वाली आलू, जो कि बहुत ही सिंपल तरीके से तुरंत बन करके रेडी हो जाती है और बहुत ही आसानी के साथ, ज़्यादा कुछ सामान नहीं लगता और आप फटाफट बना करके रेडी कर सकते हो और साथ में चाय की चुस्की हो तो और मज़ा आ जाता है। तो आइए हम रेसिपी को शुरू करते हैं। तो गाइस रेसिपी शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो please like, subscribe, share, comments और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, वो भी बिल्कुल फ्री में।
सो गाइस यहाँ पर हमने मूंगफली का दाना करीब 100 ग्राम लिया हुआ है। 100 ही ग्राम हमने साबूदाने का दाना लिया हुआ है, जो कि हमने साबूदाने को पहले ही दो से तीन घंटे पहले हमने फुला दिया था पानी में और इसे हमने ले लिया। और साथ में काली मिर्च पाउडर लिया है हमने और आलू लिया है। बॉयल आलू है, इस चीज़ का आप ध्यान दीजिए। तो आलू को आप फोड़ सकते हैं, जिसे हम हाथ की मदद से, जैसे आप देख रहे हो वैसे ही हमें फोड़ लेना है। अगर आप चाहिए तो आप चाकू से कट भी कर सकते हो इसे। और साथ में अगर आप ज़्यादा तीखा खाना चाहते हो तो आप हरी मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हो, या तो आप काली मिर्च का पाउडर ज़्यादा डाल सकते हो। तो यहाँ पर काली मिर्च के पाउडर से आलू तीखी हो जाती है, इस वजह से हमने हरी मिर्च का इस्तेमाल नहीं किया हुआ है, हमने स्किप किया। आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे हो हमने आलू को अच्छी तरीके से फोड़ लिया है। तब हम चलते हैं कढ़ाई की तरफ। तो कढ़ाई हमने चढ़ा करके रख दी है और इसमें हम मूंगफली का तेल डाल रहे हैं। अगर आप देसी घी से बनाना चाहते हो तो आप देसी घी से भी बना सकते हो। मेरे पास मूंगफली का तेल था तो मैंने उसी से बना लिया है। तो यहाँ पर हमने मूंगफली डाल दिया है तेल में और इसे अच्छी तरीके से हमें रेड होने तक फ्राई करना है मूंगफली को। जब तक चटक ना जाए ना तब तक हमें इसे फ्राई करते रहना और रेड हो जाएगी। तो गाइस आप देख पा रहे हो मूंगफली हमारी अच्छी तरीके से रेड हो गई है। कलर में कितनी चेंजिंग आई है आप सामने से देख पा रहे हो। अब साथ में ही हमें इसमें आलू मिला देना है और आलू को मिला करके अच्छी तरीके से इसे नीचे से ही कलछली करके मिलाना है। आप इस चीज़ का बहुत ध्यान दीजिएगा। बस इसे हमें अच्छी तरीके से मिला लेना है और जो साइड में नीचे नीचे आलू लगती है ना तो उसे हमें छुटा भी लेना है। तो इससे आलू हमारी लाल बहुत अच्छी तरीके से होती है और सौंधापन अच्छे से आ जाता है। आप देख पा रहे हो हम कैसे छुटा रहे हैं नीचे जो आलू लग रही है। तो बस इसे ऐसे ही छुटाते हुए आप इसे अच्छी तरीके से फ्राई कर लीजिए। फिर इसमें हम सेंधा नमक यूज़ करेंगे। अगर आप स्किप करना चाहें तो कर सकते हैं, हम खाते हैं तो हमने यूज़ किया। काली मिर्च पाउडर यूज़ करेंगे और इसे अच्छी तरीके से हमें भून लेना है। और इसी के साथ हम फिर साबूदाना ऐड कर देंगे। साबूदाना जब तक ट्रांसपेरेंट कलर का ना हो जाए तब तक हमें इसे अच्छी तरीके से फ्राई कर लेना है। और थोड़ा सा नीचे से कलछली घुमाते हुए हमें फ्राई करना है ताकि अच्छी तरीके से सभी चीज़ें लाल हो जाए और एक दूसरे में मिक्स हो जाए।
तो गाइज़ आप देख पा रहे हो व्रत वाली आलू हमारी कितनी अच्छी तरीके से बन गई है। इसे हम आलू की घुघरी भी बोल सकते हैं और व्रत वाली आलू भी बोल सकते हैं। बहुत अच्छी तरीके से बन करके रेडी है, आप पास से देख पा रहे हो। तो बस इसे अब हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो गाइज़ हमने सर्व कर लिया है। तो गाइज़ आज की रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। रेसिपी पसंद आई हो तो फ्रेंड और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। और मेरे वीडियो में अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि मेरी वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। और ऐसे ही नई नई वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन ज़रूर दबा लें। Bye bye.